सीरियल किलर के केस के लिए एक एपी आईजेंट को बुलाया जाता है पर एक विटनेस के साथ इन्वाल्ड होके इस विटनेस के कुछ सिक्रेट्स थे और यही पर सारी चीज़ से कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको टेकिंग लाइफ यह 2004 की एक थ्रिलर मिस्ट्री हॉल्ड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसके ट्विस्ट के लिए अंदग इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइ एसा ही कुछ कर रहा था तो दोनों में फ्रेंड्शिप हो जाती है अजानक से बस बन पर जाती है मैट ने कहा कि एक बार मेरे साथ ऐसा ही हुआ था मुझे बारा घंटे वेट करना पड़ा था इतना वेट यह नहीं कर सकते पास में उन्हें कार रेंडल का शौप दीखा व इस वज़े से उन्होंने उसे मिल्टरी स्कूल में भीज दिया था वहां से भाग कर रहा है और अपने म्यूजिक करियर को कंट्रीनू करने के लिए जगा पर हो जा रहा था अजानक से गाड़ी पंचर हो जाती है मार्टिन को टायर चेंज करना नहीं आता था टायर चेंज कर रहा था पीछे से गाड़ी आती है और मार्टिन को एक आईडाय उसने मैट से का कि हम दोनों की हाइट सेम गाड़ी जैसे पास आती है वैसे मार्टिन को पुष कर देता है इसे गाड़ी का भी एकसिडेंट हो गया और मैट की वही पर डेथ हो गई अपनी के वक्त एक डेट बॉड़ी मिलती है एक लेड़ी जब शिप से उत्री तो उसने अपने बेटे को देखा वो तुरंत पुलिस ऑफिसर के पास जाती है उसने कहा कि मेरे बेटे क्यों डेट हो चुकी है उसने मुझे पहचान लिया था हम दोनों की भीच में आई कॉंटक भी ह हुआ था मेरे बेटा एक बहुत ही डेंजरस आदमी है बॉड़ी मिलने को कुछ टाइम गुजर चुका था पर फिर भी मर्डर सौल नहीं हुआ इसे सौल करने का नाम पैकेट नाम की डिरिक्ट्व को दिया गया था उसे के सौल नहीं हो रहा तो उसका बॉस लख लख ले यह ब्याय की डिरिक्ट्व एलिना को वहाँ पर बुला लेता है इस बात से पैकेट को बहुत ही बुरा लगा था उसने कहा कि हमें केस सौल कर सकते थे लख रहे गयता है कि इस केस के पीछे कुछ ना कुछ तो अजीव है यह इंविस्टिकेशन करने के लिए क्रेव देखन किया है यह परफेक्ट स्वेर भी बना हुआ था उसने विक्टिम की फोटो से फिगराओट किया था क्यों सायकलिंग क्या करता था और पास में बाइसिकल का ट्रैक है किलर को विक्टिम की रूटीन के बारे में पता था उसने यह सब देखा और एक दिन उसे मार डाला इलि बहुत ही स्मार्ट डिटेक्ट्टिव थी हर एक चीज को पहचान जाती थी हमेशा हो कैस का स्टेडी करती रहती है अगली दिन और एक मर्डर हुआ था पर इस टाम मर्डर होते वक्त एक विटनेस ने देख लिया था ये विटनेस हमारा और एक मेन क्यारिक्टर है और इसका नाम है कॉस्टा जैसे मर्डरर मर्डर कर रहा था इसकी सारी डिटेल्स वू बता देता है पैकेट को लगा कि कॉस्टा कुछ अजीब है तुससे क्वेशन पुछने के लिए एलीना जाती है कॉस्टा एक पेंटर था तो उसने कहा कि किलर की स्केच में आपको बना कर देता हो इन्वेस्टिकेशन के वक्त वह बहुत ही नर्वस है कॉस्टा ने विक्टिम को बचाने की बहुत कोशिश की थी सारा बलड भी उस पर लगा हुआ था इस सबसे वह बहुत ही ज़ाता इस्टब था एलिना जान बुशकर मर्डर वेपन नीचे किरा देती है इस बात से कॉस्टा बहुँट डिस्टब हो गया उसने कहा कि क्या तुमने जान बुशकर किया एलिना बुले से कह थी है यह जैसे murder हुआ है इसे हमें पता चलता है killer left-handed था कॉस्टा right hand से draw कर रहा है उसने cigarette भी right hand से पी है जब मैंने murder weapon को नीचे गिरा है तो disturb हो गया था अगर एक कोई serial killer होता तो इससे वो disturb नहीं होता case की सारी files table परीपड़ी है अगर कॉस्टा killer होता तो इससे दिखने क्यों कोशिश करता मीटिंग के बाद packet ने एलिना से कहा तुम्हें ये सब tricks FBI में सिखाई जाती है तुमारी हर चाल में समझ सकता हो इस तरीके से एलिना को देखकर कॉस्टा ने कहा कि मुझे उससे बात करनी है कॉस्टा कहता है कि मैं उससे सिफ तुमसे दूर करना चाहता था एलिना इसके लिए thank you कहती है जहाँ पर murder हुआ था वहाँ पर एलिना ने investigation की उसने कहा कि killer ने इस बार का murder openly किया है जैसे उसे अटेंशन की जरुए दिया कॉस्टा ने किलर का जो स्केज बनाया है यहार जगा पर उन्होंने सर्कुलेट कर दिया था एक बिल्डिंग की ओनर ने उन्हें कॉल किया वो गयता है कि तीन मंस का इसने रेंट पेनी किया था वो अनर को ज़रा दूर लेका जाते हैं वहां पर किलर रह रहा था वहां पर अ कीचे आके इस आद में के वी क्रेटिट कार्ड किलर यूज कर रहा है कल लींग उसने एक जगापर क्रेटिट कार्ड व correctly चलिन ने कहां ऑर कि बहों से कौछ से पेसे में आ गया वहाँ पर एलिना बैटी हुई थी कोस्टा ने कहा कि क्या इस सिर्फ कोइंसिडेंस है या फिर मुझे पर नजर रखी जा रही है एलिना ने कहा कि किलर बहुत रेंजरस है हम तुम्हें प्रोटेक कर रहे है एलिना ने उस रात के मर्डर के बारे में डिटेल में उ इस की स्टोरी भी उसने उसे बताए कोस्टा ने एलिना को कहा कि मैं तुम्हें कॉफी ऑफर करता पर एलिना ने बहुत सारी कॉफी और पीकर रखी थी को गहता है कि शायद तुम्हारा कोई प्रॉल्म है एलिना इस परस्त है और उसे अपना नंबर देखकर चली जाती है इन दोनों में बहुत ही अच्छी केमिस्ट्री थी जिस बिल्डिंग में किलर रुका था वहाँ से उसने 20 बार एक घर में कॉल किया था यह उसी लेडी का घर है जो मुवी के फर्स में पुलिस ऑफिसर को बता रही थी उसने अभी अभी अपने बेटी को देखा और वो बह पीर गया था उसका बड़ा ब्रदर उसे बचाने के लिए गया पर बड़े ब्रदर की टेथ हो गये वह गयती कि इसके बाद मार्टिन बहुत ही डिस्टब हो गया था वह पहले वाइलन था और इसके बाद और वह ज्यादा अग्रेसिय ओ गया था जब वो 16 साल गया था कैशर के घर में एक बेस्मेंट है इसे जाकर वह देखना चाहती थी इलीगल था पर फिर भी हो घुच जाती है नीचे जाने पर उसने देखा तो जिस तरीके से लास्ट मर्डर सीन पर कागस की फिगर्स बनाई गई थी उसी टाइप की फिगर्स यहाँ पर भी है वहाँ ब उसकी आइडेंटिटी लेकर उसकी ग्रेडिट कार्ड ये सब चीज़ी यूज़ करकर वह जीता रहता है बच्पन में उसका ब्रदर डूपकर मर गया था उसकी मदर उससे प्यार नहीं कर दी थी खुद से दूर भागने के लिए दूसरे की आइडेंटिटी ले ले लेता ह पैरलेल में कौस्टा के घर बर चोरी हुई थी और उसके आइडेंटिटी के डॉकुमेंट्स ये गायब थे एलेना कौस्टा के कैलेंडर में देखती है तो कौस्टा की मीटिंग एक ऐसे आदमी के साथ थी जिससे किलर ने ओल्डेट ही मार दिया था अगर कौस्टा उसे क तुम्हें कुछ भी होने नहीं देंगे और उसकी बात तुम मान जाता है कॉस्टा ने एलिना से कहा कि प्लीज मुझे घर छोड़ दो उसे बुछता है कि तुम्हें सब कर कैसे लेती हो एलिना ने कहा कि जब मैं 12 साल की थी तो हमारे घर में एक आदमी चूरी करने के लिए घ कलिदनों से रेडी करकर बार में भेज दिया जाता है बहुत टाइम हुआ पर कोई भी आया नहीं था उसे एक नैपकेन पर नोट मिली कि मुझे आकर बातरूम में मिलो वह बहुत डर कर बातरूम में गया और वहाँ पैकेट था उसने कहा कि शायद हमारे बारे में किलर को चल गया इस वज़े से वह नहीं आ रहा कोस्टा इसे और वी ज़्यादा डर गया घर पर आने के बाद वो इलिना से कहता है कि मुझे इस तरीके से डरना नहीं चाहिए था इसे मैं एक अच्छा आदमी नहीं लगता एलेना कहती कि तुम बहुत अच्छे हो कोस्टा ने कहा कि अच्छे आदमी को कभी भी लड़की नहीं मिलती ने कहा कि मुझे जाना पड़ेगा अगली दिन अलेना ने लिक्लेर से बात की वो गहती कि विटनेस के लिए मुझे फिलिंउब और इस वज़यसे केस पर उनकाम सकते लकले ने कहा कि पहले हम दोनों ने साथ में काम किया तुम कभी भी फिलिंग्स को बीच में नहीं आने देती मुझे तुम्हारी जरूरत है प्लीज इस केस पर काम करो एलेना रुकने के लिए मान गए एक दिन कॉस्टा का शो था और वहाँ पर सब पुलिस उस पर नजर रखते हैं वह भी थोड़ा-थोड़ा एलेना के कोस्टा था उसके घर में पहुझ गया वह गहता है कि तुम इस तरीके से जा नहीं सकते हैं तुम जो भी गेम्स कहल रहा इन सब पर मेरी नजर है कॉस्टा ने जल्दी से बैग में से अपनी गन निकाली पर उसे चलानी आती नहीं थी बुलेट कावा सुनकर पुलिस ओफि कोस्टा ने कहा कि यह वही है को इसके पास जाबा था इसके पहली गाड़ी प्लास्ट हो गए कोस्टा को थोड़ी सी चोट आई थे पुलिस ने उस आदमी का डियने चेक किया तो कंफर्म हो जाते हैं कि वही आदमी किलर है राद में कॉस्टा एलिना से मिलने के लिए और और हम दोने एक साथ रह सकते हैं एलिना को कॉला जाता है और एशर को डेड़ बॉड़ी को रिकगनाईस करने के लिए लाया गया है उसने डेड़ बॉड़ी देखकर कहा कि यह मेरा वेटा नहीं है एशर लिफ्ट में आई तो उसके पीछे कॉस्टा था उसे मदर बुलात है उसने का कि मैं सिर्व तुम्हारा प्यार बाना चाहता था एलिना समझ आती कि कुछ ना कुछ तो गड़बड है वो एशर की लिफ्ट नीचे आने से पहले नीचे आके लिफ्ट का दर्वाजा खुला तो कॉस्टा ने एशर को मार दिया था इस बात से एलिना को बहुत करनी पाय और कॉस्टा नीचे चला गया वो पैकेट को कॉस्टा को ढूढ़ने के लिए भोल दे थी है पर उसे ढूढ़नी पाते वो ट्रेन लेकर और वहाँ से चला गया था पैकेटिट लेना पर बहुत जादा घुर्सा हो गया और उससे में उसे सलाप कर देता है अल्ए उसे भी मार दिया और अब उसके आइडेंटिटी के साथ वो आगे बढ़ रहा था कौस्टा के साथ जो आदमी था उसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन निकालने के बाद उन्हें पता चला कि वो एक चोर था कौस्टा ने उसके पैसे डुबाये थे उसी वज़े से उसका पीछा कर रहा था यह तो उसने कहा कि हम दोनों एक जैसे है मैं तुम्हारे सामने जड़ा अलग व्रिटेंट किया पर एक्च्छल में जैसा हूं तुमने मुझे वेसा ही देखा हम एक साथ बहुत ही खुश रह सकते हैं पर एलेना इस बात के लिए नहीं मानती किस तरीके से कॉस्टा ने उसे बेवखुब बनाया इस बात को लेकर वो बहुत ही हर्ट हो गई थी कॉस्टा को ढूणने का पुलिस ने बहुत राय किया और वो कुछ भी कर नहीं बात है एलेना उसे सही से जज नहीं कर पाई थी और उसी वज़े से उसकी जॉब चैली जाती है इसके बास सेवन मंद गुजर चुके है हम देख सकते हैं कि एलेना एक छोटे से गाव में रह रही है क्योंकि वो प्रेगनन्ट है एक दिन अचानक से कॉस्टा उसके घर में आ गया अपने घर में एलेना ने बहुत सारी गंच शुपा कर रखी थी पर कॉस्टा ने सब कुछ ढूण लिया था वो नोटिस करती कि फर्स मर्डर में कॉस्टा ने जो मर्डर वेपन यूज किया था यही उसके पास है वो गहता है कि तुम्हें ढूनना तो बहुत ही आसान था मुझे जब पता चला कि तुम प्रेगनन्ट हो तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा था हम दोनों कहीं दूर जाकर फिर से हमारी लाइफ स्टार्ट कर सकते है एलेना कही थी कि बच्चा तुम्हारा नहीं है तुमने पेंडर होने का प्रेटेंड किया था मैं उसी पेंडर से प्यार करती थी और यह बच्चे भी उसी के है कॉस्टा इस बात से बहुत ही जादा गुसा आगया उसे मारने लग जाता है एलेना चाकु ले दिया पर कॉस्टा ने उसके हाथ से ले लिया कॉस्टा को हस्पिडल से पता चला था कि एलेना को ट्विन्स होने वाले है वो एलेना को पकड़ कर कहता है किस वर्ड में फिर से ट्विन्स नहीं आ सकते हैं उसने चाको लेकर डायर्ग ले उसके पेट में घुसा दिया एलेना वही चाको लेकर कोस्टा की चेस्ट में डाल दे दिया उसने अपने पेट में से कार्ड़ बोड निकाल लिया गहती कि यह सब कुछ जूट था कर दीजेएगा बहुत सारे मुवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और मत भूलेगा हम वीड़ से मिलेंगे और एक नहीं के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखें